मायापुरी न्यूस रील में आपका स्वागत है मैं हूँ संजना आईए देखते हैं बॉलेवोट की खबरे फटा फट खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले हम आपको बता दे हम आपसे पूछेंगे एक सवाल जिसका जवाब इसी बुलेटेन में होगा आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिखे हमारा अज का सवाल है किसके साथ बाइक राइट पर निकली दिपिका इबराहिम दिव्यांका त्रिपाठी के पती को लग गई थी सटे बाजी की लट ऐसे पाया छुटकारा दिव्यांका त्रिपाठी के पती विवेग दहिया टीवी के जाने माने आक्टर्स में से एक हैं उन्होंने एक से बढ़कर एक शो में काम किया है लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी एक समय ऐसा था जब विवेक दहिया गैंबलिंग करते थे जब विवेक गैंबलिंग का शिकार हुए तब वो महज 19 साल के थे एक दिन एक दोस्त मुझे कैसीनों में ले गया मैंने उस दिन पैसे जीते, मैं बहुत खुश था जल्द ही मैंने काम के बाद नेमत रूप से कैसीनों जाना शुरू कर दिया विवेक ने एक बार जुए के लिए कुछ पैसों के बदले किसी को कार की चाबी भी दी थी विवेक ने आगे बताया एक रात मैं बहुत पैसा घमा चुका था एक बांगनदेशी ड्राइवर ने अपनी कहानी मुझे सुनाई उसने बताया कि कैसे वो कड़ी महनत करके साथ टैक्सी का मालिक बन गया लेकिन एक शाम को उसका दोस्त उसे एक कैसीनों में ले गया और उसके बाद से उसकी जिंदिकी अस्थ व्यस्त हो गई वो जुए का आदी हो गया और सब कुछ खो दिया उसकी कहानी ने मुझे बहुत इंस्पायर किया और वो आखरी दिन था जब मैं एक कैसीनों में गया था TV आक्टर विशाल आदित थे इन दिनों डांस रियालिटी शो नचबलिये में अपनी एक्स गल्फरेंड मधुरिमा तुली के साथ नजर आ रहे है मधुरिमा से पहले विशाल का नाम एक दूसरी TV आक्टर्स के साथ भी जुड़ चुका है ऐसी खबरे थी कि मधुरिमा को डेट करने से पहले विशाल ये रिष्टा फेम आक्टर्स शिवांगी जोशी को डेट कर रहे थे बता दें कि विशाल और शिवांगी साल 2015 में आय सीरियल बेगु सराय में एक साथ देखे गए थे विशाल ने शिवांगी संग अपने रिष्टे की खबरों को गलत बताया है विशाल ने कहा हमने कभी एक दूसरे को डेट नहीं किया शिवांगी और मैं कभी भी साथ नहीं थे वो मेरे लिए सिर्फ मेरे पहले शो की हिरोईन है मेरे लिए हर लड़की सेक्स मैटेरियल या गल्फरेंड या वाइथ नहीं हो सकती है विशाल ने आगे बताया शिवांगी मेरे लिए सिर्फ मेरी को अक्टर है वो एक बच्ची की तरह थी और मैं उनका काफी खयाल रखता था क्योंकि वो इस स्क्रीन पर मेरी पतनी का रोल निभा रही थी हम लोग एक दूसरे के साथ काफी कमफ़टेबल थे इसलिए लोगों को लगा कि हम डेट कर रहे हैं शिवांगी जोशी की बात करें तो वो ये रिष्टा क्या कहलाता है शो में अपने ओन स्क्रीन पती कार्ती का किरदार निभा रहे है मोसिन खान को डेट कर रही है देसी अंदाज में विवेक सुहाग ने बवीता फोगाट को किया प्रपोस नचपली सीजन 9 शुरू हो चुका है इस बार शो में रेसलर बवीता फोगाट और उनके मंगेतर विवेक सुहाग ने भी हिस्सा लिया है शो के पहले अपिसोड में दोनों ने अपनी लव स्टोरी शेयर की थी शो के दोरान जब जज रवीना टंडन ने विवेक से पूछा कि अगर उन्हें ववीता को प्रपोस करने का मौका दिया जाएगा तो वो किस तरह प्रपोस करेंगे इस पर विवेक ने हर्याणवी लहजे में ववीता को प्रपोस करते हुए कहा जब तो कुछ ती लड़ती है ना जब तेरे चोट लागे है मेरे दिल में घना दर्ध होए है उनके इस देसी प्रपोसल ने जजजेस समेत ओडियन्स का भी दिल जीत लिया गौर तलब है कि विवेक और बवीता दोनों हर्याणा से हैं कुछ महीनों पहले दोनों की सगाई हुई है और दोनों जल्द ही शादी के बंधन में बंधेंगे विशाल ने एक्स गर्प्रिंट मधुरिमा को गले लगाने से किया इंकार नच्पली नाइन में मधुरिमा और विशाल की परफॉर्मस देख कर दोनों जज बहत खुश होते हैं एक्स कपल की ओन स्क्रीन केमेस्ट्री सभी को दिवाना बना देती है डांस एक्स देखने के बाद एहमत खान उन्हें कहते हैं कि आप दोनों एक दूसरे का आईना हो तब ही रवीना कहती है कि अब आप दोनों हग कर ले इसी बात पर विशाल भड़क जाते हैं वो मधुरिमा को गले लगाने से साफ इंकार कर देते हैं विशाल कहते हैं नहीं बिल्कुल नहीं विशाल का ऐसा रविया जजों को हैरान कर देता है प्रीमियर वाले दिन भी विशाल ने मधुरिमा संग रिष्टे को मौका देने से साफ इनकार कर दिया था विशाल और मधुरिमा दोनों ने माना था कि वो एक दूसरे के लिए नही आचुके हैं, वहीं अब नई रिपोर्ट्स में बॉलिवुड आक्डरस मुगदा गोटसे का नाम भी चर्चा में बना हुआ है, बिग बॉस 13 के लिए मुगदा गोटसे को फाइनल कर लिया गया है खबरों में दावा किया जा रहा है कि मुगदा मौडल मही का शर्मा संग बिग बॉस के घर में एंट्री करेंगी रिपोर्ट के मुताबिक मुगदा और मही का शर्मा ने 26 जुलाई 2019 को बिग बॉस 13 में पार्टिसिपेट करने के लिए कॉंट्राक्ट भी साइन कर लिया है बतादे कि मुगदा के बॉस्रिंट राहुल देव विग वॉस देटेन में देखे जा चुके हैं वहीं मुगदा की बात करें तो उन्होंने फिल्म फैशन से बॉलिवुड में डेब्यू किया था इसके बाद वो फिल्म All the Best और जेल में भी देखी जा चुकी है पती संग बाइक राइट पर निकली दिपिका इब्राहिम हाली में दिपिका ककड और शोईब इब्राहिम दोनों मुंबई की बरसात में बाइक राइट पर निकले दोनों ने इन तस्वीरों को इंस्टाग्राम पर शेयर किया है शोईब इब्राहिम ने तस्वीर शेयर करते हुए लिखा पर्फेक्ट मौसम, पहली बार दीपिका मेरे साथ बाइक राइट पर निकली और पर्फेक्ट चाय दीपिका ककर और शोईब दोनों ही तस्वीरों में मैचिंग आउटफिट में नजर आ रहे हैं सफेड टी-शिर्ट और स्काय ब्लू ट्राउजर में दोनों ने मौसम के मुताबिक ड्रसिट किया है बता दे कि तस्वीर में नजर आई शोईब की रेड बाइक उनकी पसंदीदा है आल्या भट, पूजा भट और शाहीन भट ये तीनों बहने फिलाल उटी में छोटिया मना रही हैं इसी दोरान उनके पिता और फिल्म निर्माता महिश भट ने इन तीनों की एक तस्वीर ली है जिसमों एक साथ बैठी दिखाए दे रही है फोटो की कैप्शन में भट ने लिखा है कभी कभी किसी खास पल की कीमत आप तब तक नहीं समझ पाते हैं जब तक वो याद नहीं बन जाता एक बर फिर बता दे हमारा अज का सवाल है किस के साथ बाइक राइट पर निकली दिपिका इब्राहिम आप अपना जवाब कमेंट बॉक्स में लिखे मायापुरी न्यूस सील में इतना ही कुछ देर में फिर हासर होंगे बॉलिवुट की तमाम अपडेट के साथ देखते रहे हैं मायापुरी काट